हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo A3 Pro 5G phone में आप लोग face Lock kaise लगा सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo A3 Pro 5G phone है और इस फ़ोन में जो है आपको face Lock लगाना है, अगर आप लोग चाहते हो कि गाइस आपके फ़ोन में जो है ऑटोमेटिकली आपको फेस को जो है देखते ही यहाँ पर जो लॉक जो है वो ऑटोमेटिकली खुल जाएगा गाइस, आपको जो है बार बार यहाँ पर पैटर्न या बार बार यहाँ पर फिंगरप्रिंट डालने का ज़रूरत नहीं होगा गाइस। ऑटोमेटिकली जब भी आप लोग अपने कैमरे की तरफ देखोगे तो आपका जो लॉक है वो खुल जाएगा। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में face Lock को सेट कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। face Lock को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा गाइस पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक्स का। तो इस पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ऐड फेस का ऑप्शन आएगा, तो इस ऐड फेस के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते अपने फ़ोन का जो भी पैटर्न या पासवर्ड है इसको डाल देना है। डालने के बाद कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका फ्रंट कैमरा ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पर जो आपको आपके फ्रंट कैमरा में जो है आपको अपने फेस को दिखा देना है। तो यहाँ पर से मैं फेस को दिखा देता हूँ। फेस को दिखाते ही आपका जो फेस है वो register हो जाएगा। और यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके के सेटिंग्स वगैरह आएंगे, जैसे कि देख सकते हैं use face for screen unlock, auto brighten screen to face recognition, इसको ऑन करके रखिए। Unlock when eyes are open, जब आँख खुला रहेगा तभी आपका स्क्रीन अनलॉक होगा। तो ये सब सेटिंग आप लोग यहाँ पर से कर सकते हो और आपका face Lock जो है सेट हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo A3 Pro 5G phone में आप लोग face Lock को लगा सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।